मुक परिक्षा के दृष्टकोंड से करेंट वेस के आज के टॉपिक में आज हम यहाँ पर आंतरिक सुरक्षा के एक महत्पूर्ण टॉपिक को डिसकस करेंगे दिया जाएगा, जो मुख्य परिक्षा के द्रिश्गोर्ट से आप इस पर अभ्यास भी कर सकते हैं, इसको answer writing भी कर सकते हैं, ठीक है, साथी साथ इस वीडियो की जो PDF है, यहाँ पर देखें, टेलिग्राम लिंक दी हुई है, जहाँ पर इस वीडियो की जो PDF है, वहाँ पर आ आज का अपना session, क्या है मड़िपूर हिंसा और इससे संदर्भित मुद्दे, सबसे पहले देखें, यह मुद्दा जो है, संदर्भित में जो चर्चा का विशय बना क्यों, अर्थाद मड़िपूर में जो हिंसा लगाता हो रहे है, इसके पीछे का reason क्या है, देखें, reason यह है कि सुप्रेम कोट ने एक decision दिया था, decision क्या था, कि गैर जनजाती जो मैतेई समुदाई है मड़िपूर में जो रहता है, उस समुदाई को यहाँ पर अनसूची जनजात यहाँ पर ST में शामिल करने या उसका दर्जा देने कि उसके 10 वर्ष पुरानी अंशंशा पर आग हाई कोट के decision के संदर में उसके बाद यहाँ पर कुकी समुदाई के द्वारा लगातार यहाँ पर एक हिंसात्म गत्विधियों को अनजाम दिया जा रहा है, आईए समझते हैं कि मड़िपूर के जो प्रमुक समुदाई हैं वो कौन-कौन से हैं और इनका क्या रोल है, क्य इनकी भौगोली के किस्थिती है, इनका किस तरीके से यहाँ पर मड़िपूर में यहाँ पर उनकी उपस्थिती कैसी है, सबसे पहले देखें यहाँ पर मैतेई जो है मड़िपूर का सबसे बड़ा समुदाई है, ठीक है, सबसे बड़ा समुदाई कौनसा है, मैतेई है और 34 माननिता प्राप्त यहां पर जनजातियों में एनी कुफी ट्राइप्स और एनी नागट ट्राइप्स के रूप में यहां पर इन्हें वर्गे कृत किया जाता है राज में अगर हम देखें तो राज की जो केंद्री घाटी है मडिपूर में वो भूभा का केवल 10% हिस्सा है और लेकिन मुख्य रूप से मैतेई और मैतेई पंगलों का जो घर है यहां पर वो यहां पर राज की आबादी का लेव करीब 64.6% है अर्थात कहने का मतलब यह है कि जो भौगोलिक द्रिश्कोंड से देखें जो घाटी है वो आपके मडिपूर का सबसे कम हिस्सा है लेकिन वहाँ पर आबादी अगर हम देखा जाए तो मडिपूर की सबसे जादा आबादी आपको वहाँ पर रहती हुई पाई जाती है कूकी और अन्न यहाँ पर समुदा आपको जादा देखने को मिलते हैं मैतेई समुदा यहाँ पर क्यों चाहता है यहाँ पर समीति है अनसूची जंजाती मांग समीति के नेत्रिट में 2012 में इस मांग को लेकर यहाँ पर एक समर्थन के सकते हैं यहाँ इसकी मांग को समर्थन करने का प्रयास किया गया उसके बाद मामला यहां पर देखे जाए मणिपूर उच न्याले के समक्ष गया और वहाँ पर याचिका मैटेई जन्जाति संग के दौरा यहाँ पर प्रस्तुत की गई मणिपूर को यहाँ पर सरकार को नर्देश देनी की मांग की गई मरिपूर में जंजातियों भी जंजात के रूप में उसे मानता देना और केंद्री जंजात मामलों मंतराले के यहाँ पर सिफारिश की मांग करना जैसे यहाँ पर पहलों इसमें शामिल थे याच्गा करताओं का यहाँ पर तरक क्या था? वो भी यहाँ पर पक्ष जान लीजिए देखे तरक था उननीससो उन्चास में भारत संग के साथ मरिपूर की रियासत के विले के पहले की किस्तिती समुदाय को जंजात की रूप में मानिता विले के बाद एक जिंजात की रूप में उन्होंने लेकिन मैं अपनी पहचान खो दी उसके बाद इन्हें ST दर्जे की मांग समुदाय को संरक्षित करने की यहाँ पर आवश्रक्षित आपर यहाँ पर उनको कह सकते हैं कि ST समुदाय में शामिल होने के बस्चाथ मैंतेही समुदाय को जादा संरक्षण प्राप्थ होना सुरू हो जाएगा और इनका जो तर्क है इसी के पीछे कि यहीं ST का दर्जा मिल जाता है तो कहीं न कहीं ज़्यादा हम सुरक्षित और संरक्षित यहाँ पर महसूस कर सकते हैं इसके लावा देखा जाए तो मैतेई की पैत्रिक भूमी परमपरा संस्कृत भाषा को बनाने की भी यहाँ पर आपको आवशकता है देखें जब भी आपको स्ट के दर्जा मिलेगा ना सिर्फ आप एक जनजात के रूप में संरक्षित हो जाएंगे बलकि आपसे संबने जो भाषा होगी, सैली होगी, भूमी परमपरा, संस्कृतियां उन सब को यहाँ पर संरक्षन प्राप्थ होगा मैतेई जो जनसंख्या थी 1951 में मड़िपूर की कुल जनसंख्या का 99% थी और जो 11 की जनसंख्या में यह घटकर आपको 44 प्रिश्यत यहाँ पर देखने को मिलती है आदिवासी समू के द्वारा यहाँ पर देखा जा तो मैतेई समुदाय की समांग का विरोध क्यों किया जा रहा है ये भी समझ लीजिए देखें राज जी के जो आदिवासी समू है उन लंबे समय से लगातर इसका विरोध करते आए हैं का कारण यह है कि जनसंख्या और राजनितिक प्रतिनित में दोनों में देखा जाए तो मैतेई का प्रभुत है और अगर हम स्ट का दर्जा भी दे देते हैं तो उनका प्रभुत और भी जादा यहाँ पर बढ़ जाएगा राज के 60 में से 40 विधान सबा चेतर घाटी में मैतेई बहुल उन्नत समुदाई से जुड़ हुए है और 40 विधान सबा सीर जो है मैतेई समुदाई अर्था घाटी चेतर से आते हैं और STE को दिये बगर नोकरी के ओसर पे आउसर वगर STE नहीं दिया गया है लेकिन उनके पर यापत नोकरी के ओसर है जो nोकरी के और भी बहतर आउसर उन्हें पर मिलेंगे और अन्साकरात्मक लाप जो है उनका भी यहाँ पर नुक्सान के गिस्तिदी ये सारी चीज़े यहाँ पर आदिवासी समूझ जो है उनका विरोध कर रहे हैं कि मैतेई समुधाय को संदक्षन मिलने से बांकि जो समुधाय जिसे कुकी समुधाय है उनको यहाँ पर नौकरी, व्यवसाय, अनतीजों में यहाँ पर उनको वो प्रात्मिक्ता नहीं मिलेगी जो मैतेई समुधाय को मिलने लगेगी इसके साथ मैतेई लोगों की मणपूरी भासा समुधार की आटवी अनसूची में सामिल है मैतेई समुधाय के वर्ग मुखि रूप से यहाँ पर देखा जाए तो हिंदू है पहले से यह अनसूची जातिया ने पिछड़ा वर्ग के ताहत वर्गे के तो उस इस्थिती से जुड़े आफसरों का यह लाप्राप्त कर रहे है और मेती राज जोर उसके तंद्र को नियंतरित करने वाला एक प्रमुख यहाँ पर आपका समुध है राज की दौरा उनके सांस्कृतिक, राजनीतिक और आर्थिक अधिकारों की यहाँ पर आपको रक्षा की जा रही है अब राज में चल रहे है संघर्स के कारण क्या क्या है देखा जाए तो यह तो मुद्दा हमने समझा की मूलता मड़िपूर के भागोले के स्तती क्या है मांग क्या है एस्टि धरजे की मैतेई समुधाय क्या चाता है अन्य समदाएं वहाँ पर उनके विरोध में क्यातार के देते हैं जो कि हिंसा का यहां पर स्वरोब बन रहा है अब हिंसा का देखे जाए जो कारण है यहीं मूल जड़ है आपकी हिंसा के कारण का इसमें देखिया संतोस का एक प्रमुक कारण है 2222 में सरकार ग्राज सरकार के द्वारा अगस्त में एक नोटिस जारी किया गया जिसमें दावा किया गया कि चुराच चंदपुर खीम संरक्षित वंचेत्र के 38 गाओं अवैध बस्तियों के रूप में वहाँ पर गोशित किये गए और उन गाओं को यहाँ पर नोटिस जारी किया गया निवाशियों का यहाँ पर देखा जाए जिन जो निवाशी थे उनका अतिक्रमाट करता है उन्हें माना गया और सरकार के बेधकली अभियान का कहने का मतलब है सरकान ने वहाँ पर बेधकली अभियान भी चलाया कुकी समू सर्वेक्षन निसकासन उच्छे तिनसे कहतर सी का यहाँ पर इसे देखा जाते है के लुंगहन के तौर पर भी देखा गया लेकिन एक चीज जो आपसे लास्ट में पूछे जाएगी कि देखिए इसके संदर में आप क्या किया जा सकता है तो उपाय आपको जरूर पता होना चाहिए तो देखिए संदर में देखिए कई सारी समितियां गटित की गई थी हैं जैसे कि लोकुर समित ने वर्ष 1965 में सुझाओ दिया था कि किसी भी समदाय की पहचान के लिए पांच मांदर्ण होने जाहिए पहला आदिम लक्षण, दूसरा विशिश्य संस्कृती, तीसरा भाउगोलिक अलगाव, चोथा बड़े पैमाने पर समदाय के साथ संपर्ग, संकोच और पिछड़ापन चोथा यहाँ पर दूसरा इसके बाद आया भूरिया आयो, जो 2002-2004 की बीच यहाँ पर गठित किया गया, इन्होंने भी अपने अस्तर पर कुछ सुझाओ दिये हैं इसी तरह वश्दोजा 13 में प्रोफेसर वरजीनिय साशा के अधिक्ष्टा में एक उच्च अस्तरी समित का भी गठन किया गया और जिन्हों जन्जाज समदाय समंधित 5 महत्पूर मुद्धों पे अध्यन करने का यहाँ पर कारे सौपा गया था आजीव का एम रोजगार, सिक्षा, स्वास्त, अनच्छिक विस्थापन एम प्रवाशन, विधिक एम समवैधाने मामले तो आप इनको यहाँ पर इनका प्रयोग किया जा सकता है उसके माध्यम से सही तरीके से किसी भी आदिन जन्जाद की पहचान की जा सकती है उनको दर्जा दिया जाना चाहिए तो यहाँ पर इस मुद्ध को काफी आसानी से यहां किसकते साधा सिस्टेमेटिक तरीके से हाँ पर हल किया जा सकता है इसके साथ साथ अगर हम देखे तो अन्य उपायों के तौर पर म्यामार से दिखे प्रवासियों के घुसपैट की समस्या जो है उससे रोका जाना चाहिए क्योंकि जो दक्षण पूरवी हमारे राज जे हैं वो म्यामार बांगला देश के साथ लगते हैं और वहां से जो हिंसात्म घटनाएं होती हैं वहां से लोग पलायन करते हैं और हमारे देश में इन छेत्रों में आकर रह बस जाते हैं और हमारी मिट्टी और जमीन पर यहाँ पर देखा जाए अधिकार बस्तियां जमाल लेते हैं और फिर वहाँ पर आगे चलकर हिंसात्म घटना है उत्पन होती है। विवादस पर जो मुद्धे हैं जैसे कि सस्त्र बल विशेश अधिकार अधिनियम आजवा 1958 का निर्सन छेत्र में मानवा धिकारों की स्तिती में सुधार के लिए आवश्चक है कि सरकार को ये सुनेशित करना होगा कि कानूनी विवस्ता निस्पक्ष पारदशी हो और सुरक प्रोट साहित करना जैसे विकल्पों को यहाँ पर अपनाया जा सकता और इसके माध्यम से मड़िपूर हिंसा या ऐसी किसी भी प्रकार की हिंसा को होँम यहाँ पर बेहतर तरीके से नियंतरित कर सकते हैं चलिए आज के लिए आपका अभ्यास प्रश्ण क्या है इसको आप यहाँ पर नोट कर लीजिए आज का अभ्यास प्रश्ण है मड़िपूर में मैतेई और कुकी समुदायों के बीच हाली की हिंसा एवम अशांती के कारणों और परिणामों का परेक्षण करें सभी हितिधारकों की सिकायतों को दूर करने और पूरोतर के छित में शांतियम सद्भाव भाल करने के लिए कौन से कदम उठाया जाने की आवश्यक्ता है तो यह आज आज आपका प्रशन है दोस्तों सब्दों इसको यहाँ पर लिखना है जैसा मैंने बताया टेलिग्राम लिंक यहाँ पर डिस्क्रेप्शन में दी गई है आप उसके थुरू हमारे टेलिग्राम ग्रुप जोइन कर सकते हैं जहाँ पर आपको पीडियाफ भी मि टेलिग्रा स्कत्राइब आात।